अलो गाईज दिस इस कुर्णाल कपूर और आज मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से घर पर आसानी से आप पनीर बना सकते हैं पनीर बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम इस्तमाल करें फुल क्रीम मिल्क का यह फुल क्रीम मिल्क है जो उबल रहा है इस वक्त अल्मोस्ट एक लीटर फुल क्रीम मिल्क को स्प्लिट करने के लिए एक बड़े नीम्बू की जरुवत पड़ेगी आप चाहें तो विनेगर का भी स्तमाल कर सकते हैं एक से दो चमच लेकिन विनेगर का एक बहुत ही जादा स्ट्रॉंग फेवर है इसलिए मैं नीम्बू प्रिफर करता हूँ at this stage you can also add some salt दूद में उबाल आ गया है इसमें नीम्बू डालने से पहले नीम्बू में हम थोड़ा सा पानी मिलाएंगे उसे डालूट करेंगे इसे अब हम धीरे धीरे इसमें डाल देंगे and we keep stirring it there you will notice जो मिल्क सॉलिड्स हैं वो स्प्लेट हो गया है we will cook it a little more all right paneer clearly split हो चुका है we'll turn off the gas और इसे अब हम छान लेंगे हमार पास यह मस्लिन कपड़ा है इसे हम बिचाएंगे और अब इसे हम छान लेंगे all of it carefully इसे अब हम उठा लेंगे let the water drain in the meantime हमार पास है यह plain water इसके अंदर अब हम इसे हल्का सा डिप करेंगे and take it out just let it be there for few seconds and just take it out इसे यह होगा जितनी भी नीमू की खटास है वो निकल जाएगी बट इस टेच पे अभी भी काफी होट है so careful इसको हम रोल करेंगे and then इसे हम एक भारी चीज के नीचे रखकर इसे दबा देंगे इसके ओपर जाएगा मेरा इस चॉपिंग बोर्ड प्रेस इस पे हम डालेंगे हमारा यह भारी बरतन इसे इसी तरीके से हम रखेंगे ताके पनीर में एक अच्छी शेय पाए करीबन 10 से 15 मिनट के लिए all right guys time to check on our paneer let's remove this and there I already see this firming up and look at that this is malai paneer let's just cut it best is के इसे कातने से पहले एक से दो घंटे के लिए रफिजेट करे ताके यह थोड़ा सा एंथ जाए और आराम से कटे malai paneer I love it hey guys if you're enjoying what I'm cooking here there is a lot more that's coming your way to keep yourself updated subscribe to my channel I love it